तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे Satyendra Nath Bose के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि आखिर सत्येंद्रनाथ बोस आखिर कौन थे, उनकी personal life, education, research career और अंत में मैं आपसे Facts के बारे में आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो Educational Words Touch channel. तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे सत्येंद्रनाथ बोस के बारे में आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें क्योंकि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हो जाएगी। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं कि who was Satyendra Nath Bose, यानी कि सत्येंद्रनाथ बोस आखिर कौन थे। तो सत्येंद्रनाथ बोस एक भारतीय वैज्ञानिक थे जिन्होंने फिजिक्स के क्षेत्र में काफ़ी बड़ा योगदान दिया था। उन्होंने फिजिक्स की फील्ड में काफ़ी ज़्यादा काम किया था, जिसके चलते उन्होंने कई सारे रिसर्च पेपर भी लिखे थे। फिजिक्स के साथ साथ वह मैथमेटिशियन भी थे, पर उनकी जो स्पेशलाइजेशन थी वो फिजिक्स ही थी। और फिजिक्स और मैथ्स के अलावा उनका जो शौक था वो केमिस्ट्री, बायोलॉजी, मिनरोलॉजी, आर्ट्स और लिटरेचर में भी था। अभी आपसे मैं उनके जन्म के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि उनका जन्म आखिर कब हुआ था। तो अगर बात करें उनके बर्थ की, तो उनका बर्थ 1 जनवरी 1894 में कैलकाटा में हुआ था। कैलकाटा यानी कोलकाता में हुआ था। अगर मैं आपसे अवार्ड्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करूं तो उनको पद्म विभूषण अवार्ड के नाम से नवाजा गया था। सत्येंद्रनाथ बोस ने अपनी लाइफ में काफ़ी ज़्यादा मेहनत की थी, जिसके चलते जो अल्बर्ट आइंस्टाइन थे वो भी सत्येंद्रनाथ बोस को काफ़ी ज़्यादा मानते थे, जिसके चलते इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा जो पद्म विभूषण का जो अवार्ड था वो 1954 में सत्येंद्रनाथ बोस को दिया गया था। तो अभी मैं आपसे उनकी एजुकेशन के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं। तो सत्येंद्रनाथ बोस ने जो मैट्रिकुलेशन की जो कक्षा थी उसे 1909 में पास किया था। इसके बाद जो बैचलर ऑफ साइंस की जो डिग्री थी उन्होंने सन 1913 में पास की थी। इसके बाद जो एमएससी की डिग्री थी वो उन्होंने मैथमेटिक्स में की थी, जो उन्होंने सन 1915 में पास की थी। अभी आपसे मैं रिसर्च करियर के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि उन्होंने अपने करियर में कौन-कौन सी रिसर्च की थी। आज भी कई सारे उनके ऐसे टॉपिक्स हैं जो कि फिजिक्स के सब्जेक्ट में मौजूद हैं। उन्होंने Bose Einstein condensate, Bose Einstein statistics, Bose Einstein distribution आदि उन्होंने रिसर्च की थी। इसके अलावा उन्होंने photon, gas, ideal Bose equation of state आदि जो टॉपिक्स हैं वो आज भी फिजिक्स में मौजूद हैं और आज भी इन टॉपिक्स के ऊपर कई सारे ऐसे स्कॉलर हैं जो इनके ऊपर रिसर्च कर रहे हैं। अगर उनकी पर्सनल लाइफ की अगर मैं आपसे बात करूं तो सबसे पहले बात करते हैं उनकी माता की। उनकी माता का जो नाम था वो अमोदिनी राय चौधरी था और उनके जो पिता का जो नाम था वो सुरेंद्र नाथ बोस था। उनके जो पिता थे वो ईस्ट इंडिया रेलवे में इंजीनियरिंग विभाग में काम करते थे। और अगर Satyendra Nath Bose की अगर शादी की बात करें तो उनकी जो शादी थी वो उषावती बोस के साथ हुई थी। सत्येंद्रनाथ बोस जी की छह बहनें थी और वह अपनी माता-पिता की संतानों में सबसे बड़े बेटे थे। अभी आपसे मैं Facts के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं। तो सबसे पहले बात करते हैं सबसे पहले फैक्ट के बारे में जो है लेक्चरर फिजिक्स। तो एमएससी की पढ़ाई पूरी करने के बाद उन्होंने कोलकाता विश्वविद्यालय में फिजिक्स का जो लेक्चरर थे वो बने थे, जो कि 1916 से लेकर 1921 तक वह फिजिक्स के लेक्चरर थे। इसके बाद उन्होंने ढाका विश्वविद्यालय में रीडर डिपार्टमेंट ऑफ फिजिक्स में उन्होंने 1921 में काम किया था। और इसके बाद 1924 को उन्होंने प्लैंक्स क्वांटम रेडिएशन लॉ पर एक रिसर्च की थी, जो कि इस रिसर्च को उन्होंने आइंस्टाइन को भी भेजा था। Satyendra Nath Bose का 4 फरवरी 1974 को कोलकाता में उनका निधन हो गया। पर आज भी जो उनका योगदान है वो चाहे फिजिक्स में हो या मैथमेटिक्स में हो, वो हम हमेशा ही उनको याद करते रहेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपसे नरेंद्र नाथ बोस के बारे में आपसे मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है। मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हुई होगी। तो अंत में दोस्तों अभी आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।